सबसे पहले सबी भाईयों को मेरी तरफ से नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे स्रेलंका वोमन वर्शिज इंडिया वोमन का जो सेकिंड टी ट्वेंटी मैच कल खेला जाएगा तो दोस्तों हम अपनी वीडियों में बात करेंगे कि एक यूनीक टीम की इस परकार बनाई तो उसी के आदार पर, सेलेक्षन परसंटेज के आदार पर हम एक यूनीक ग्रेंड लीक टीम बनाएगे तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना तो दोस्तों अब हम यहाँ पर ओपन कर लेते हैं यहाँ पर हम क्रियेट टीम करते हैं दोस्तों कि किस प्लेर्स को मारे टीम में होना चाहिए दोस्तों विकेट स्कीपर में मारे पास दो ओप्षन है ए संजीवनी और रिचागोस यानि कि इन में नो डाउट ए संजीवनी के साथ जाना दोस्तों हाला कि पिछले मैच में पॉइंट्स दोनों के लगबग सेम हैं लेकिन इस मैच में हम स्रीलंका के साथ जाएंगे तो दोस्तों फिर हम अपनी टीम में लेंगे सिमिर्थी मंदाना को सेफाली वर्मा को यहाँ पर हम जे रोडिक्स को यानि कि जे मिमा रोडिक्स को ड्रोडिक्स को ड्रोड करेंगे जिसने पिछले मैच में 36 रन बनाए थे यानि कि किसी प्लेर्स को ड्रोप करना होगा एक यूनिक टीम बना लेक लिए तो यहाँ पर सेलेक्शन परसंटेज 72% है जेमिमा रोडिक्स का तो हम इसको ड्रोप करेंगे और इसका बैटिंग ओडर भी नंबर 5 पर है इसलिए हम इसको ड्रोप करेंगे श्रीलंका की तरफ से हम एच समाराविकर्मा एंडी सिल्वा और वी राजापक्सा गुनारत ने तीनों को ड्रोप करेंगे हम यहाँ पर इंडिया की तरफ से एस में गना को लेंगे जिसने पिछले मैच में जीरो रन पर आउट हो गई थी दोस्तो यानि की वन डाउन बैटिंग करेगी सेलेक्शन परसंटेज 6 परसंट है इसलिए हम यहाँ पर ग्रैंड लीग के लिए एस में गना को अपनी टीम में लेंगे टैलिंटीड बैट्समेन है पिछले मैच में हो गया की जीरो पर आउट होगी लेकिन हर मैच एक जैसा नहीं होता दोस्तो इसलिए आप इस मैच में भी मेगना को ड्रोप करके जे मिमा रोडिक्स को लोगे तो आप ग्रैंड लीग भी नहीं कर पाऊगे इसलिए इस मैच में हम रिस्क के साथ एस मेगना के साथ जाएंगे तो All Rounders में हम दोस्तों किसको लेंगे All Rounders में हम C8 पट्टू और K दिलाहरी और पूजावत अशकर को लेंगे हम यहाँ पर हरम परीत कोर को ड्रोब करेंगे एक युनीक टीम के लिए क्योंकि हरम परीत कोर चार नंबर पर बैटिंग करेंगी इसलिए बहुत से लोग इनको अ राजेशुरी गायकओर्श यानिकी बोलर्स में हम किस प्लेयर को ले राजेशुरी गायकवर्ट जिसने पिछले मैच में केवल एक ही ओध डाला था इसलिए इनका सेलेक्षन परेशनेज 43 है पता निक क्यूं हरम परीत कोर ने इन से हम पिछले मैच में एक ही ओध कर रहा साथ की साथ हम यहाँ पर ओ राना शिंगा जैसे कि पिछले मैच में बताया था कि एक अच्छी विकेट टेकिंग बोलर रोड पिछले मैच में तीन ओवर डाले और दो विकेट्स लेकर गई थी यहाँ पर साथ करेंगे आप जाना चाहते हो तो यहाँ पर आई राना विकर्मा के साथ जा सकते हो मैं भी जाओंगा दोस्तों कान ने पिछले मैच में च्यार ओवर डाले थे और तीन विकेट्स ली थी हलाकी स्री लंका की टीम से बैट्समेन ने तो ज्यादा कुछ नहीं किया था लेकिन बोलर्स ज्यादा अच्छे रहे थे स्री लंका की तरफ से एक ही प्लेयर्स ने यानि कि के दिलारी जो पिछले मैच में मारा ट्रUMP CARD प्लेयर थी उसने 47 यानि कि 47 रनों के अच्छी पारी खेली थी और पिछले मैच में इनका सेलेक्शन परसंटेज केवल 2 परसंट था तब हमने इनको अपरी टीम मिलिया था लेकिन अच्छी कॉंबिनेशन के साथ यानि कि ड्रीम मिला उन पर अपडेट मैच अपडेट होकर दुबारा से स्टार्ट कर दिया गया था इसलिए कोंटेस्ट में जोई नहीं कर पाया इसलिए पिछले मैच में भी ग्रेंड लिग विन करने के अच्छे चांस थे तो इसलिए आज के मैच में हमने यहाँ पर इसकी जगाए पर एस में गना को लिया है कम सेलेक्शन परसंटेज के स्रेलंका की तरब से एसकुमारी को ड्रोप करेंगे रेनुकाशिंग को ड्रोप करेंगे देखो राधा यादव ने पिछले और में चार ओवर डाले और दो विकेट ले यानि कि एक अच्छी ग्रेंड लिग की टीम का असा थी लेकिन हर मैच में हम हर एक प्लेयर्स को यान एक फर्स्ट रैंकी टीम बनाने के लिए हम यहाँ पर राधा यादव को ड्रोप करेंगे जिसने पिछले मैच में चार ओवर डाले थे हम इनकी जगह पर रेनुकाशिंग को लेंगे जिसने पिछले मैच में इन्होंने भी पूरे चार ओवर डाले थे लेकिन इनको कोई व हमको यहाँ पर captain और vice captain किसको बनाना captain हमको यहाँ पर safali वर्मा को बनाना जो कि opening betting और पिछले match में दो over डाली थे और एक विकेट्स निकाली थी इसलिए इस match में भी opening करेंगी और दो over डालेंगी और विकेट्स लेंगी हाला कि overs ना डाले या डाले भी सकती है दोनों चीज हो सकती है लेकिन betting से आपको अच्छे points देंगी इसलिए हमारे पास सबसे best option है safali वर्मा वाइस captain आप किसके साथ जाना चाहेंगी वाइस captain के पास हमारे साथ है सबसे अच्छा option है C8 पोट्टू जो स्री लंकाई टीम की captain talented batsman दोस्तों साथ की साथ bowling भी करती है पिछले match में हाला कि betting से तो 16 run ही बना पाई थी लेकिन 2 और और 1 wicket डाली थी इस match में ये 40 plus का score कर सकती है जैसा कि 2 wickets भी ले सकती है जैसा कि इंडिया की तरफ से safali वर्मा bowling प्लस बैटिंग से हमको points देगी उसी परकार स्री लंका की तरफ से C8 पर 2 bowling प्लस बैटिंग दोनों से points देगी इसलिए दोस्तों अब मैं आपको टीम का प्रियू दिखा देता हूं तो दोस्तों ये हमारी Grand League की first rank की एक unique team बन गई है अब आपको दूसरी team किस परकार बनानी है दोस्तों दूसरी team आपको सब कुछ same रखना है बस आपको क्या करना है एक ही change करना जहां पर मग confused था इसलिए दूसरी team में आप पूजा वतसकर की जगह पर दिपती सर्मा को ले सकते हूं ये हमारी दूसरी team तयार होगी दोस्तों grand league team के लिए अगर आपको grand league team जीतनी है तो इसी परकार team मनानी होगी यहां पर आप देख सकते हैं सैफाली वर्मा captain है और vice captain अटा पट्टू है यानि कि हम मानिके चलेंगे कि सैफाली वर्मा ने तो points हमको ज़्यादा देने ही देने साथ की साथ 8 पट्टू को भी देने लेकिन हम मानिके चलेंगे कि यहां पर पूजा वतसकर अच्छा नहीं खेल पाई और उसकी जगह पर दिपती सर्मा अच्छा खेल गई तो इसलिए हम यहां पर दिपती सर्मा को अपनी टीम मिलेंगे इस परकार दोस्तों आपको अगर तीसरी टीम मना लिए है तो तीसरी टीम में आप यहां रेनुका शिंग को ड्रोब करके यहां पर राधा या दो को ले सकते हो इसी परकार आपकी तीसरी टीम मनगी दोस्तो तो आपको बिल्कुल एक एक चेंज ही करना है, ज्यादा चेंज करोगे तो Grand League नहीं जीत पाओगी, वाइस कैप्टन आप चाहो तो दिप्ति सर्मा को मना सकते हो, चाहो तो आप ओर राना सिंगा को मना सकते हो, हाला कि इस मैच में सिमिर्थी मंदाना मेरे इसाब से ज्यादा अच्छा परफोर्मेस नहीं करेंगी, क्योंकि पितले मैच में भी एक रन पराउट हो गई थे, और इस मैच में भी हो सकता है, यानि कि ये 28 रन बना लेती हैं, तो ये T20 में पूरे 2000 रन कवर कर लेंगी, इसलिए हो सकता है कि ये 28 से 30 रनों की पारी खेल ले, इसे ज्याद हरम प्रीत कोर को ले सकते हैं भाई, लेकिन मैं यहाँ पर हरम प्रीत कोर को ड्रोप करके चलाओ, तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो चैनल को लाइक और सस्क्राइब जरूर कर देना, तो दोस्तों मेरी तरफ से नमस्कार